बॉली बढ़ाइना में आपका स्वागत है मैं हूँ अत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे एक जून से नए रूल चालू हो रहे हैं तो रूल क्या है एक जून से बदलने वाले हैं कई नियम क्या सस्ता होगा प्रटॉल डीजल क्या प्रटॉल डीजल को जीश्टी के अंद भी नीवों में बदलाव होने बाला है चिल्चलाती गर्मी के बीच जून महिने में रसोई गैस सिलेंडर बैंकों के छुटियां आधार काड में अपडेट और ड्राइमिंग लैसेंस से जुड़े नीवों में परिवर्तन होने बाले हैं इन बदलावों को सीधा असर आम आदमी के जेप पर पढ़ने वाला है तो आये जानते हैं एक जून से कौन कौन से नियम बदलने वाले हैं BPG cylinder समित un petroleum पदावतों की कीमितों बदलौ। हर मैने की पहली तारीक को रसोई gas cylinder समित un petroleum पदावतों की कीमिते प्रट्रोम कम्प ole जाती हैं प्रट्रोम कम्पनिया इसका एलान मैने के आकरी दिन मध रात करती हैं। ऐसे में उम्मीद है कि एक जुन दू हजार चौबिस को प्रट्रोलियम कमपनियां एलपेजी समेट प्रट्रोल डीजल की कीमितों में बदलाव कर सकती हैं इससे पहले मई में प्रट्रोलियम कमपनियां ने बाड़ जिक अनि कॉमर्शियल की कीमितों में कटवती की थी जुन में भी शिलेंडर की कीमितों में परिवर्तन हो जाए तो इसमें कोई आश्यार की बात नहीं होगी एक जुन से लंबे समय से इस्तिर रह प्रट्रोल डीजल की कीमितों में बदलाव देख सकता है हलांकि कीमितें बदलेंगी यह नहीं इस पर इस्तिती 31 मई दो हजार चौबिस को मदर रात्री तक ही साफ हो सकेगी ड्राइबिंग लेसेंस के लिए आटियों का चक्कल लगाने से मिलेगी निजात एक जुन से नए परिवन नियम लागू हो रहे हैं हर महें में ड्राइबिंग लेसेंस आसिल करने के लिए आटियों में ही टेस्ट देना अनवार नहीं रह जाएगा ऐसे में ड्राइबिंग लेसेंस टेस्ट पास करने की पिक्रिया अब आसान होने की उम्मीद है एक जुन से अब सरकार की ओर से भी मानिता प्राप्त निजी संस्तानों में भी ड्राइबिंग टेस्ट दे सकते हैं इससे लोगों को ड्राइबिंग लेसेंस का टेस्ट देने के लिए आट्यों का चक्कर लगाने से निजात मिल जाएगी ट्रैफिक नियम सक्त होंगे नए याता नीमों के तहट ट्रैफिक नियमों को बड़ा कड़ा किया जा रहा है अट्रैण साल से कम वूमर के लोगों पर ट्रैफिक नियमों के उलंगन करने पर उनके बहान चलाने पर पाच्चीज़ार रै borrowing जुर्बाना लगाए जा सकता है ट्रैफिक नीमों के उलंगनों करने पर लाइसेंस रद तो किया जाएगा इसके साथ ही 25 साल का नया लाइसेंस भी जारी 25 साल तक नया लाइसेंस भी जारी नहीं किया जाएगा अन्यात्यात नीमों के उलंगनों पर सीमा का विप्रद्धन किया गया है तेजगती से गाड़ी चलाने पर एक हजार रुपए से दू हजार रुपए बिना लैसेंस गाड़ी चलाने पर 500 रुपए हेलमेट ना पहनने पर 100 रुपए और सीट बिल्ट ना पहनने पर 100 अपडेट इन्विक आइडेंटिफिकेशन अथर्टी आफ इंडिया यानी यू आईडी दी आई के अनुसार अगर आपने दस साल से अपना आधार कार्ट अपडेट नहीं किया है तो 14 जून तक आप ऐसा फिरी में कर सकते हैं अगर आप 14 जून के बाद अपना आधार कार्ट अपडेट करवाते हैं तो आपको इसके लिए कुछ सुल्क चुकाना पड़ सकता है आप अपने आधार कार्ट को घर बैठे या आधार कार्ट सेंटर पर जाकर भी अपडेट करवा सकते हैं अगर आप आधार कार्ट केंद्र पर जाकर अपना आधार कार्ट अपडेट करवाते हैं तो आपको 50 रुपए सुल्क के रूप में शुकाना पड़ेगा वहें यू आई डिए आई पोटल पे जाकर करें खुद से अधार काट अपडेट करने का करने पर फिलाल कोई सुलक नहीं चुकाना पड़े जून मैने में 14 दिन बंद रहेंगे बैंक जून मैने में बकरी बट सावत्री ब्रद समयत अलग अलग पर्व तुहारों पर मौकों पर सारजविनिक और सब्ताइक छुट्टियों के चलते कई दिन बैंक बंद रहने वाले रिजर्ब बैंक आफ इंडिया की अधिकारिक सब्सक्राइब के करण जून मैने में पहली तारीक को ही कई राज़यों में कुछ छ्ट्रों में बैंक साखाएं बंद रहींगे बैंक शाक्राइने के करण आप बैंक जाकर के कोई भी सेवा हासिल नहीं कर सकेंगे ऐसे में आप अपने बैंकिंग से जुड़े कारी को बैंकों के चुट्टियों को देखते हुए पिलान करें यही बेहतर रहेगा हालांकि कई बार यहां गौर करने वाली बात है कि जिन दिनों को बैंक साखाएं बंदर रहेंगी उन दिनों में भी बैंक ऑनलाइन सेवाएं इताबत चालूर रहेंगी पैन आधार लिंक नहीं किया है तो फूर्दी यह परिशानी आयकर भिवाग ने हाली में अध्सूच्या में करदाताओं को अपने इस्ताइक हता निए पैन को 31 मई तक आधार के साथ जोड़ने के लिए कहा है ताकि उच्छ दर पर करकडोती में बच्चा जा सके मौजोदा अनुसार यह करदाता का पैन कि इसके आधार से नहीं जोड़ा है तो सुरक पर करकडोती को एक जुन से सावन दर में दूगनी दर से काटा जाना आनिवार है तो एक हमारा आज का वीडियो आपको काशा लगा हमें अब बस बताएं धन्वाद